तो आज की इस वीडियो में हम compare करने वाला एक गेम मोड के साथ तक guided access mode को तो देखते हैं पहले हम गेम मोड जो आपको notification center में जहां सा आप D&D on करते हैं वहाँ समझ जाता है तो गेम मोड लगाने के बाद हम एक एरिना प्ले करते हैं और इसके benefit में आपको बताता हूँ अब देखो गेम मोड लगाने के बाद simply benefit यह होते कि call तो आपके जो भी unknown number है उससे call नहीं आएंगे कुछ favorite contact जो आप add कर सकते हो अपने according उनके ही call आएंगे और notification आपको कोई भी नहीं आएंगे जिससे के iPhone के screen का आप अगर gun का बॉटन जो है देखो गन का जो pointer है जहां से आप इसको on करते हो वह उपर रखते हो तो आपका notification कोई भी क्लिक नहीं होगा तो यह तो simple इससे benefit मिल जाता है और call का कुछ ऐसा है आप अपने फेवरिट लिष्ट में जितने चाहिए उतने contact add कर सकते हो तो उनके call आ जाएंगे over the screen ठीक है अब इसमे आपका हाथ उपर से लग गया तो notification center या control center open हो जाएगा अब यही कुछ चीज है जो prolog या जो pro cameras है वो game में अपने नहीं चाहते तो इसके लिए भी हम आगे guided access mode देखेंगे और उसमें क्या benefits है वो भी और देखो game play को देख कितना जज मत करना मैं काफी दिनों बाद खेल र पर वहां से जाके on कर सकते है और इसे अपने हिसाफ से customize भी कर सकते हो कुछ additional setting भी डाल सकते हो और यह iPhone में ही available है only तो अब चलो देख लो यह हमारा यहां से सारे option मिल जाते है D&D वगेरा कि और अब बात करते है guided access mode की तो इसे on करने के लिए हम on पे click करेंगे ठीक है अब on क्लिक करने के बाद हम चल देते हैं अपने game पे okay so सब कुछ नौर मल रहेगा अब इसे on करने के बाद power key को आप दो बाद प्रेस करेंगे double tap करना आपको side में start का option दिख जाए अब start पे click करोगे तो यह pin मांगेगा अच्छिक है आप passport देना जो भी हो देखो guided access mode on होगा अब मैं open नीचे कहीं से भी कर लो ना ये game back होगा ना कुछ होगा game की setting में proper access कर सकता हूं बट इस app किसे और app में switch नहीं कर सकता हूं देखो मैं open नीचे कितना भी हाथ करो कहीं से भी कुछ भी करो notification center control center कुछ भी नहीं आएगा तो यार इससे आप pro level की gaming कर सकता हो देखो मैं आप दोबार उसको क्लिक करना ये आपके face ID लेगा और exit हो जाएगा अगर आपके phone में support रिंद नहीं है देखो जैसे बतारो दोबार हमने क्लिक किया face ID उसने read किया और ये game mode से बाहर okay so जैसे ही face ID देखो आपका game guided access mode हट गया अब आप इसको home screen पे जा सकते हो